नमस्कार, apka akhbar के इस अंक में आपका स्वागत है। मैं हूं pradeep singh। प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी 48 घंटे से ज़्यादा समय के लिए कन्याकुमारी में विवेकानंद शिला पर जो है वो ध्यान में रहेंगे और वो एक तारीख की शाम तक ध्यान में रहेंगे। अब इसको लेकर देश में बड़ा घमासान मचा हुआ है, खासतौर से विपक्षी दलों को बड़ा एतराज़ है और उन्होंने चुनाव आयोग से इसकी शिकायत की कि ये जो है एक तरह से परोक्ष रूप से चुनाव प्रचार है और उनके विरोधी भी जो है उनके ऊपर हमला करने से जो है हिचक नहीं रहे हैं। देखिए, एक बात हमको समझनी चाहिए, जब भी प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी के बारे में बात करें तो देश में एक वर्ग है जो अच्छा खासा बड़ा वर्ग है जो मोदी के प्रति हिकारत का भाव रखता है। उसके ज्ञानकोश में जितने ऐसे शब्द हो सकते हैं जिनसे मोदी को दुनिया का निकृष्टतम व्यक्ति साबित किया जा सके, वो साबित करने की कोशिश करते हैं। मोदी की आलोचना, निंदा, मुश्किल यह है मोदी फिर भी मोदी को पछाड़ नहीं पाते, मोदी को जो है पराजित नहीं कर पाते। क्यों? क्योंकि वो मोदी को समझने की कोशिश नहीं करते कि मोदी जो कर रहे हैं उसका लक्ष्य क्या है। असल में क्या है कि उनके विरोधी तात्कालिकता से ऊपर उठने को तैयार नहीं है। उनको जो सामने है, जो वर्तमान में तत्काल है, उसके अलावा आगे का भविष्य दिखाई नहीं देता। मोदी को भविष्य दिखाई देता है, वर्तमान उनके कंसिडरेशन में रहता है। ये मैं नहीं कहूँगा कि वर्तमान नहीं रहता, मैं ये भी नहीं कहूँगा कि जो है इसका चुनाव से कोई संबंध नहीं है, लेकिन मोदी का वो लक्ष्य नहीं है। अब आप लोगों की समझ को देखिए जो मोदी का विरोध कर रहे हैं इस ध्यान को लेकर। विवेकानंद को उन्होंने बंगाली बना दिया कि वो बंगाल में 9 सीटों का चुनाव है इसलिए जो है, और विवेकानंद पश्चिम बंगाल से थे इसलिए जो है मोदी जो है विवेकानंद रॉक पर गए हैं ध्यान करने के लिए। इतनी सतही अगर आपकी समझ हो तो आप मोदी को डिकोड नहीं कर सकते, मोदी को नहीं समझ सकते। विवेकानंद की पहचान ये नहीं है कि वो पश्चिम बंगाल से थे, वहां जन्म हुआ था उनका। उनकी पहचान अंतर्राष्ट्रीय है, वैश्विक है। उनकी पहचान का जो सबसे बड़ा बिंदु है वो है उनका शिकागो का 1893 का भाषण, जहां धर्म संसद को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि मैं उस धर्म से हूं जिसने दुनिया को सहिष्णुता सिखाया, स्वीकार्यता सिखाया। हम केवल यूनिवर्सल टॉलरेशन में विश्वास ही नहीं करते, सभी धर्मों मजहबों को हम सत्य मानते हैं। और फिर आगे उन्होंने कहा, मैं उस देश से हूं जिसने दुनिया के सभी देशों में जो परसिक्यूटेड लोग थे, यानी पीड़ित लोग थे, चाहे जिस धर्म के रहे हों, उनको अपने यहाँ शरण दी। इस तरह का उन्होंने नहीं कहा, आगे मैं कह रहा हूं, इस तरह का दुनिया में और कोई देश नहीं है जैसा भारत देश है। तो स्वामी विवेकानंद की पहचान उनके हिंदुत्व की पहचान से जुड़ती है, उनके यूनिवर्सल ब्रदरहुड के सिद्धांत से जुड़ती है। वो सभी धर्मों को जब समान होने की बात कहते हैं और हिंदू धर्म को टॉलरेंट बताते हैं, सहिष्णु बताते हैं, तो ये उनकी पहचान का मूल मंत्र है, मूल स्वभाव उनका जो है वो ये है। अब सवाल यह है कि मोदी क्या कर रहे हैं? मोदी का विवेकानंद से क्या नाता है? मोदी का लक्ष्य क्या है? मोदी क्यों काशी विश्वनाथ कॉरिडोर बनवा रहे हैं? मोदी क्यों केदारनाथ धाम का पुनरुद्धार कर रहे हैं? मोदी ने क्यों राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम के लिए तप किया ग्यारह दिन का? क्यों वो दोनों नवरात्र में नौ दिन का व्रत रहते हैं? क्यों वो धार्मिक स्थलों पर जाते हैं? क्यों वो संगम में डुबकी लगाते हैं? क्यों वो जहां भी जाते हैं वहां जो भी प्रसिद्ध मंदिर हैं भारत के, वहां जाना नहीं भूलते, वहां पूजा अर्चना करना नहीं भूलते। उनके पहले प्राइम मिनिस्टर हुए, उनके पहले भी नेता चुनाव जीते, उनके पहले भी लोग प्रधानमंत्री बने, उन्होंने तो ये सब नहीं किया। तो इसका मतलब है कि ये सब किए बिना भी आप प्रधानमंत्री बन सकते हैं, देश के नेता बन सकते हैं और देश को चला सकते हैं। फिर नरेंद्र मोदी ऐसा क्यों कर रहे हैं? नरेंद्र मोदी का लक्ष्य समझने की कोशिश आप करेंगे तब समझ में आएगा कि ये क्यों कर रहे हैं। नरेंद्र मोदी का मानना है, देखिए दो बातें उन्होंने प्रधानमंत्री बनने के बाद कही, बड़ी महत्वपूर्ण बातें कही। एक, विभाजन विभीषिका दिवस मनाने की जो बात कही उन्होंने, हमको ये भूलना नहीं चाहिए, उसका कोई सामान्य अर्थ नहीं है। दूसरा, उन्होंने अपने पहले भाषण में, संसद में जब उनका पहला भाषण हुआ तो उन्होंने पहली बार किसी नेता ने, आज़ाद भारत के किसी नेता ने बारह सौ साल की गुलामी की बात कही। अब मोदी को आपको समझना है तो यहां से आपको चलना पड़ेगा। मोदी तात्कालिकता में तात्कालिक जो लाभ है उसमें यकीन नहीं करते। उनको मालूम है कि ये सब लाभ तो जो है ये फ्रिंज बेनिफिट की तरह हैं। आप बड़े लक्ष्य को लेकर चलेंगे तो रास्ते में कई मील के पत्थर आएंगे, कई जो मंजिलें आएंगी, जो छोटी-छोटी मंजिलें हैं वो आएंगी, आप उसको पार करते हुए जाएंगे। उसके लिए आपको प्रयास करने की ज़रूरत नहीं है। आपका लक्ष्य जो है वो निर्धारित होना चाहिए कि क्या होगा। आपको एक लेख की याद दिलाता हूं। के आर मलकानी भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता थे और वो विचारक भी थे।
उनका 1986 में इंडियन एक्सप्रेस में एक लेख छपा था। तब अयोध्या आंदोलन की शुरुआत हो चुकी थी, बीजेपी उसमें शामिल नहीं हुई थी। 1988 में, 1988 में शामिल हुई बीजेपी, जब पालमपुर में प्रस्ताव पास किया और कहा कि आंदोलन का समर्थन करेंगे, लेकिन राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और विश्व हिंदू परिषद इस आंदोलन को शुरू कर चुका था। तो उन्होंने उस लेख में लिखा कि जो लोग ये समझते हैं कि ये आंदोलन एक मंदिर बनवाने के लिए है, वो बहुत बड़ी भूल कर रहे हैं। वो इसके निहितार्थ को समझने में पूरी तरह से असफल है। दरअसल ये हमारी जो हिस्टोरिकल हेरिटेज है, जो हमारी सांस्कृतिक विरासत है, उसको हासिल करने का आंदोलन है। दूसरी बात उन्होंने कही कि ये भारत देश के लोगों के मन से जो कॉलोनियल मानसिकता है भरी हुई अभी तक, उसको निकालने का प्रोजेक्ट है, उसको निकालने का आंदोलन है। मोदी उसी को आगे बढ़ा रहे हैं। जो काम आज़ादी के बाद 15 अगस्त 1947 के बाद शुरू हो जाना चाहिए था डीकोलोनाइजेशन का, वो मोदी ने 2014 में आकर शुरू किया। तो लोगों को समझ में नहीं आ रहा है, जो उनके विरोधी हैं उनको तो बिल्कुल ही समझ में नहीं आ रहा है। और कांग्रेस पार्टी तो किस रास्ते पर चली गई है, किस अंधेरी गुफा में चली गई है, उससे उसको निकालना अब मुझे लगता है संभव ही नहीं है। जो शक्तियां उनका विरोध कर रही हैं, दरअसल वो पोस्ट कॉलोनियल शक्तियां हैं। उनको अंग्रेजों में, उनको ब्रिटिश राज में बहुत सी अच्छाई दिखाई देती है। और मोदी ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि जो हमारी पुरातन सभ्यता है, संस्कृति है, उससे सर्वश्रेष्ठ कुछ नहीं है, उसको हमको पुनर्स्थापित करना पड़ेगा। अगर इस देश के शरीर में आत्मा को लौटाना है, वापस लाना है, तो हमको अपनी संस्कृति की पुनर्स्थापना करना पड़ेगा। विवेकानंद रॉक पर जब वो ध्यान करने जा रहे हैं तो उसी शक्ति को जगाने की कोशिश कर रहे हैं। विवेकानंद क्या थे आप ये समझेंगे तब वहां मोदी जो ध्यान कर रहे हैं, ध्यान के लिए गए हैं, उसको समझ पाएंगे। केदारनाथ की गुफा में जब वो गए तो वो याद दिला रहे हैं कि आदि शंकराचार्य ने देश को किस तरह से जोड़ा था, चारों दिशाओं से किस तरह से उन्होंने इस देश को एक किया था। जो लोग सतही ज्ञान रखते हैं, जो केवल जो है मोदी का विरोध करना चाहते हैं, उनको सिर्फ चुनाव नजर आता है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि मोदी को चुनाव नजर नहीं आता है या चुनाव उनके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, महत्वपूर्ण नहीं है। चुनाव भी महत्वपूर्ण है, लेकिन उनके लिए चुनाव ही महत्वपूर्ण नहीं है। ये फर्क है उनके विरोधियों में और उनमें। और जितना उनके विरोधी इसका विरोध कर रहे हैं, तो उतनी ये बात लोगों तक पहुंच रही है। अब कहा जा रहा है कि भाई कोई ध्यान जो है कैमरा लगा कर करता है, आस्था तो निजी विषय होता है, तो फिर आप हिंदू धर्म को नहीं समझते हैं। हिंदू धर्म में आस्था जो है सामूहिक होती है।
निजी भी होती है, सामूहिक भी होती है, और सामूहिक ज्यादा होती है। हमारे तीज त्योहार व्रत आप कुछ भी उठाकर देख लीजिए, सब में आपको सामूहिकता मिलेगी। करोड़ों लोग संगम में स्नान करने के लिए आते हैं जब भी कुंभ का मेला लगता है। कोई सरकार उसका प्रबंध नहीं करती, कोई सरकार उसके लिए निमंत्रण नहीं भेजती है। अपने आप आते हैं, स्नान करते हैं, ध्यान पूजा करते हैं और लौट जाते हैं। दुनिया में इससे बड़ा लोगों का सामूहिक अपने धर्म का प्रदर्शन जो है, अपनी आस्था का प्रदर्शन आपको कहीं नहीं मिलेगा। और कभी कोई जो है, जो तीर्थयात्री आए हैं उनकी ओर से कभी एक भी छोटी सी भी कोई गड़बड़ी हुई हो, ये आप खोज कर निकाल नहीं सकते। कभी-कभी अव्यवस्था के कारण, भगदड़ के कारण जरूर कुछ घटनाएं हुई हैं, लेकिन तीर्थयात्रियों के कारण, उनके व्यवहार के कारण कुछ गड़बड़ हुआ हो, ये आप नहीं खोज सकते। ऐसे धर्म के बारे में, और ये धर्म जो है वो कोई पढ़ाता नहीं है, उसकी कोई शिक्षा नहीं दी जाती, उसके लिए कोई मदरसा नहीं है। ये जन्मजात संस्कार है और संस्कार से पैदा हुई ये आस्था है। इसको आप राजनीति से जोड़कर देखेंगे तो आप गलत दिशा में जाएंगे। मैं बार-बार कहता हूं कि जो भी राजनीति में है उसका राजनीतिक उद्देश्य होता है, ये मानकर चलना चाहिए। जो भी राजनीति में आया है वो सत्ता के लिए आया है, ये भी मानकर चलना चाहिए। लेकिन सवाल ये है कि आपको सत्ता चाहिए या आपको सत्ता ही चाहिए किसी भी कीमत पर, इन दोनों का फर्क है। मोदी इसी फर्क को समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि आज एक पार्टी है, आज एक प्रधानमंत्री है, आज एक सरकार है, कल वो नहीं रहेगी, लेकिन ये देश रहेगा। और ये देश तभी रहेगा जब उसकी संस्कृति रहेगी। तो उस संस्कृति को 1200 साल में जिस तरह से नष्ट करने की कोशिश हुई, ये उसकी उस संस्कृति की जिजीविषा है जिसने उसको अभी तक जीवित रखा है। उसके इस गुण को और ज्यादा रेखांकित करने की जरूरत है, लोगों को फिर से याद दिलाने की जरूरत है। हमारी संस्कृति श्रुति और स्मृति परंपरा पर चलती है। हमारे ज्यादातर ग्रंथ जो हैं वो लिखे नहीं गए हैं, बोले गए हैं। लोग सुनते हैं और उन लोगों को स्मरण रहता है। तो वो बार-बार ये काम करके लोगों को स्मरण कराना चाहते हैं कि आप क्या थे, ये याद रखिए। आपकी जो श्रेष्ठता है वो दुनिया में और किसी संस्कृति में नहीं है, इसीलिए ये संस्कृति आज भी हजारों साल बाद भी बनी हुई है। 1200 साल इसका दमन किया गया, इसको खत्म करने की बड़ी सुनियोजित साजिश रची गई, उसके बावजूद जिंदा है।
तो उसके पुनर्जागरण की जरूरत है, नई पीढ़ी को बताने की जरूरत है। वो जो पीढ़ी दर पीढ़ी को 1200 साल में सिखाया गया कि हमारी संस्कृति जो है वो उस पर गर्व नहीं, शर्म आनी चाहिए हमको, वो जो है पुरातनपंथी है, वो अनसाइंटिफिक है और तमाम तरह की इस तरह की बातें कही गई। उनको बताने की जरूरत है नई पीढ़ी को कि ये सब गलत है, ये मिथ्या प्रचार है, इस संस्कृति को खत्म करने की कोशिश के लिए रचा गया षड्यंत्र है, उस षड्यंत्र को समझने की कोशिश है। और मोदी अपने व्यक्तिगत उदाहरण से इसको बताने की कोशिश कर रहे हैं। वो चाहते तो केवल भाषणों में ऐसी बातें कर सकते थे, लेकिन वो अपने निजी आचरण से इसको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। मंदिर में जाते हैं, जब पूजा अर्चना करते हैं तो लाखों लोग, करोड़ों लोग जो देखते हैं, उनके मन में भी सवाल उठता है, उनके मन में कुछ तो असर होता है। और मोदी की जो कम्युनिकेशन स्किल है उसकी वजह से असर और ज़्यादा होता है। वो इस बात को समझते हैं कि लोगों का उन पर भरोसा है, लोग उन पर विश्वास करते हैं। इसलिए मोदी की आलोचना करने में कोई बुराई नहीं है। उनकी सरकार की, उनकी पार्टी की, उनकी पार्टी के कामकाज की शैली की खूब आलोचना होनी चाहिए, कोई आलोचना होने में कोई बुराई नहीं है। लेकिन मोदी का जो लक्ष्य है वो एक राष्ट्रीय लक्ष्य है, वो एक सांस्कृतिक लक्ष्य है, वो तात्कालिक राजनीतिक लक्ष्य नहीं है। इस बात को उनके विरोधी समझते नहीं। उनके इन कदमों का जितना वो विरोध करते हैं, लोगों के मन में मोदी के प्रति आस्था उतनी बढ़ती जाती है, विश्वास बढ़ता जाता है। लोगों को लगता है, जो समझते हैं उनको तो अच्छी तरह से लगता है, जो नहीं समझते हैं उनको भी लगता है कि ये आदमी कुछ अच्छा कर रहा है। इतने लोग अगर विरोध कर रहे हैं तो जरूर कुछ अच्छा कर रहा है, कुछ अलग कर रहा है। इसीलिए मोदी की लोकप्रियता 10 साल प्रधानमंत्री रहने के बाद भी बढ़ती जा रही है। देश में 1947 से लेकर आज तक किसी प्रधानमंत्री के साथ ऐसा नहीं हुआ कि सत्ता में 10 साल रहने के बाद उसकी लोकप्रियता कम होने की बजाय बढ़े। और उसका मैं सिर्फ एक कारण मानता हूं, वो है विश्वास। मोदी का आत्मविश्वास और लोगों का मोदी में विश्वास। ये बात मैं पहले भी कह चुका हूं, फिर कह रहा हूं, आगे भी कहूंगा कि बिना इसके बात बनती नहीं है। जब तक परस्पर विश्वास न हो नेता और जनता में, तब तक नेता की बात का लोगों पर असर नहीं होता, और लोगों पर असर नहीं होता तो उसका उस तरह से नतीजा, उसका परिणाम नहीं निकलता है। तो मोदी जो कर रहे हैं, ये 2024 के चुनाव का अंतिम दौर है, सातवें चरण का मतदान जो है कल हो जाएगा, उसके बाद चार तारीख को रिजल्ट आ जाएगा। रिजल्ट पहले से पूरी दुनिया को मालूम है। अब जो कोशिश होने वाली है वो इस रिजल्ट को कैसे ये साबित किया जाए कि ये दरअसल वास्तविक रिजल्ट नहीं है, वास्तविक परिणाम नहीं है। पहले चुनाव के प्रोसेस को जो है वो विशिएट करने की कोशिश हुई, उसको दूषित करने की कोशिश हुई, अब परिणाम को करने की कोशिश होगी। ये आपको एक तारीख को यानी कल जो इंडिया ब्लॉक की बैठक होने वाली है वहीं से शुरू होता हुआ दिखाई दे जाएगा। तो मोदी को अगर समझना है तो मोदी के लक्ष्य को समझिए। मोदी का जो लक्ष्य है, जो वो हासिल करना चाहते हैं, जो वो बदलाव करना चाहते हैं, उसको समझेंगे आप, तब मोदी को समझ पाएंगे। तब उनका विरोध भी करना चाहें तो उसके लिए फिर आप तथ्य और तर्क ले आ पाएंगे। वरना तात्कालिक कारणों के आधार पर मोदी का विरोध करेंगे तो उससे मोदी और मजबूत होने वाले हैं, कमजोर नहीं होने वाले। तो इस अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। नमस्कार।